नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel chart trade में मैं Vijay Meena बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, हमारी series chart of the week के लिए एक और वीडियो लेके आए हैं और आप देख रहे हैं पिछले चार दिन से market लगातार गिर रहा है। इस गिरावट के माहौल के अंदर कौन से stock हो सकते हैं जो यहाँ से अच्छा खासा रिटर्न दे सकते हैं? तो मुझे ऐसा लगता है कि सरकारी बैंकों के अंदर यहाँ पे निवेश करना चाहिए और सरकारी बैंकों के जो Chart है वो धीरे धीरे यहाँ से सुधर रहे हैं। तो अगर आप कुछ समय के लिए खरीदारी करना चाहते हैं, एक से डेढ़ से दो साल के लिए, तो निश्चित तौर पे सरकारी बैंकों के अंदर आपको निवेश करना चाहिए। अब आज किस सरकारी बैंक के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, उसके लिए आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें, देखेंगे किस तरह का Chart उस stock का लग रहा है। तो वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाक से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर TELEGRAM CHANNEL के साथ जुड़ना चाहते हैं तो लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, जाके ज्वाइन हो लीजिए। Twitter का दे रखा है, INSTAGRAM का दे रखा है, फॉलो कर लीजिए। चलते हैं कौन सा stock है जिसके बारे में आज हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। तो आज के chart of the week video के अंदर हम जिस stock के बारे में बात करेंगे, जिस पीएसयू बैंक के बारे में बात करेंगे, उस बैंक का नाम है बैंक ऑफ बड़ौदा। और देखिए ये वीडियो जो बनाया जा रहा है ये 23 अक्टूबर 2021 को बनाया जा रहा है। अगर हम आज के दिन बैंक ऑफ बड़ौदा के stock के भाव की बात करेंगे तो चौरानवे रुपये और साठ पैसे इसका फ्राइडे का क्लोजिंग भाव है। अब चलेंगे हम सीधा Chart पे, क्योंकि देखिए मैंने पीएसयू बैंक के Chart देखे हैं जहां पे मुझे बैंक ऑफ बड़ौदा का Chart ठीक लग रहा है, उसके बाद पीएनबी बैंक का भी Chart अच्छा लग रहा है। तो अगर पीएनबी बैंक का भी अगर यहाँ से breakout होने के संकेत होंगे, कुछ होंगे, तो हम उसके ऊपर बाद में चार वीडियो बना देंगे पीएनबी बैंक के ऊपर। तो फिलहाल बैंक ऑफ बड़ौदा के Chart को देखते हैं हम। तो ये है हमारे पास में बैंक ऑफ बड़ौदा का एक वीकली Chart. अब इस वीकली Chart में देखेंगे तो stock ने देखिए कोविड के दौरान यहाँ पे डबल बॉटम Chart पैटर्न बनाया था इस जगह पे, ठीक है, वहां से stock अच्छा खासा ऊपर आ चुका है। अब अगर मैं बात करूं तो stock हो चुका है डबल से भी ज्यादा और यहाँ पे देखिए ये हो रहा है कंसोलिडेशन। अब stock देखिए 30-35 रुपए का stock अब यहाँ पे 90 से लेके 70 के लेवल पे कंसोलिडेशन हो रहा है। और यहाँ पे एक हमारी कुछ समय की ट्रेंड लाइन जिसका रेजिस्टेंस बार बार ले रहा था, एक बहुत ही महत्वपूर्ण मूविंग एवरेज जिसका ये रेजिस्टेंस बार बार ले रहा था, इन दोनों के breakout होते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। तो अभी आप वीडियो के आगे बने रहे, इन दोनों के बारे में हम अभी बात करेंगे। अगर देखें, अगर हम नजदीकी रेजिस्टेंस की बात करें तो बैंक ऑफ बड़ौदा के लिए यहाँ पे जो रेजिस्टेंस का लेवल निकल के आ रहा था हमारे पास में, वो 85 से 86 का ये वाला लेवल निकल के आ रहा था।
उसमें देखे तो यहाँ पे देखो ये रेजिस्टेंस लिया, दोबारा stock आया यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया और तीन से चार बार देखो ये रेजिस्टेंस ले रहा, लेता रहा लगातार। अब जाके इसने इस लेवल को breakout कर दिया है। अब ये देखिए यहाँ पे जो ये breakout हुआ है ना, यहाँ पे वॉल्यूम के साथ में हुआ है। अगर आप देखें इस सप्ताह चार दिन तक market लगातार गिरता रहा, लेकिन हमारी बैंक ऑफ बड़ौदा इतनी नहीं गिरी है और इस सप्ताह इसके अंदर आई है ये वॉल्यूम के साथ में खरीदारी। अब आपको Chart के अंदर एक ब्लू कलर की ट्रेंड लाइन नजर आ रही है, मैं मार्क कर देता हूँ, ये वाली ट्रेंड लाइन है, ठीक है। ये हमारी 2018 से ये रेजिस्टेंस का काम करती आई है बैंक ऑफ बड़ौदा के लिए। अब अगर हम देखें अक्टूबर 2018 की बात करें तो चार से पांच सप्ताह इसी ट्रेंड लाइन के पास रेजिस्टेंस लिया, लेकिन इसे ब्रेक नहीं कर पाया। उसके बाद 2019 में जून जुलाई के अंदर आया, यहाँ पे stock आया, रेजिस्टेंस लिया, लेकिन ब्रेक नहीं कर पाया। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो stock दोबारा आया हमारा फरवरी 21 के अंदर, ये रेजिस्टेंस लिया लेकिन ब्रेक नहीं कर पाया। और अगस्त जुलाई के अंदर देखो कितना तगड़ा हमारा बैंक ऑफ बड़ौदा के लिए ये ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस ले रही थी, लेकिन इसको ब्रेक नहीं किया। लेकिन फाइनली इस सितंबर अक्टूबर महीने में जाके हमारा बैंक ऑफ बड़ौदा ने जिस ट्रेंड लाइन का ये रेजिस्टेंस चार से पांच बार ले चुका था उसको breakout करके ऊपर निकल चुका है, जो हमारे लिए एक पॉजिटिव बात है कि हमें क्यों बैंक ऑफ बड़ौदा का stock खरीदना चाहिए। क्योंकि जो एक हमारी ट्रेंड लाइन आ रही थी जिसका 2018 से 21 तीन साल हो गए थे, बार बार रेजिस्टेंस ले रहा था, उस ट्रेंड लाइन का breakout देके हमारा बैंक ऑफ बड़ौदा का stock ऊपर निकल चुका है। अब देखें इस गिरावट के दौरान यहाँ पे Chart पैटर्न हमें कौन सा बनता हुआ नजर आ रहा है। देखिए अब आप कहेंगे कि यहाँ, सॉरी मैंने आपको पहले बता दिया। अब देखें यहाँ पे हमें जो Chart पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है जिसको हम बोलते हैं inverted head and shoulder chart pattern. अब मैं यहाँ पे मार्क कर देता हूँ, ये हमारा देखो लेफ्ट शोल्डर हो गया, ये पूरा हमारा एक राइट शोल्डर सॉरी हेड हो गया और ये हमारा इसके अंदर एक राइट शोल्डर हो गया। अब आप ये कहेंगे कि भैया हेड एंड शोल्डर तो कुछ इस तरह का बनता हुआ हमें Chart में नजर आता है। मैं बता दूं आपको कोई जरूरी नहीं है कि हेड एंड शोल्डर बिल्कुल एक हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर ही हमारा inverted head and shoulder chart pattern बनना चाहिए। थोड़ा नीचे की तरफ भी इसकी जो ट्रेंड लाइन होती है, बेस लाइन होती है, वो हो सकती है या हल्की सी ऐसे ऊपर की तरफ भी हो सकती है। तो Chart पैटर्न के हिसाब से यहाँ पे inverted head and shoulder chart pattern बना है जिसका breakout देके stock ऊपर निकल चुका है और ये breakout आया ये वॉल्यूम के साथ आ चुका है, जिसको अभी हमने कुछ समय पहले देखा था कि किस तरह से वॉल्यूम के साथ में breakout हुआ है।
अब देखिए मैंने Chart को मंथली कर दिया है। अब मैं मंथली Chart क्यों किया है, ताकि आपको दिखा सकूं कि पिचासी से नब्बे रुपए का जो जोन है हमारा बैंक ऑफ बड़ौदा के लिए, वो कितना स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का जोन है। ठीक है, ये दिखाने के लिए मैंने इस Chart को मंथली किया है। अब 2018 में इस लेवल का ये हमारे पास में रेजिस्टेंस रहा, ठीक, और उसके बाद stock 2019 में आया था। यहाँ से देखिए इसने चार पांच महीने तक लगातार इस लेवल का रेजिस्टेंस लेता रहा। कौन से लेवल का? पिचासी रुपए से लेके नब्बे रुपए के लेवल का। ठीक है, मार्क कर लीजिए, लिख लीजिए। ठीक, चार से पांच महीने रेजिस्टेंस लिया लगातार, उसके बाद जाके इसने breakout दिया, stock जा चुका था हमारा दो सौ बीस रुपए पे। ठीक, कोई बात नहीं। इस breakout के बाद में जब stock में गिरावट आई 2014 के अंदर, तो जो पहले हमारा रेजिस्टेंस था पिचासी से नब्बे का लेवल, अब वो क्या काम करेगा, हमारा सपोर्ट का काम करेगा। तो ये देखिए यहाँ पे सपोर्ट बना 2013-14 के अंदर, stock वापस ऊपर कहाँ तक गया, 220 तक गया। इसके बाद 2018-19 के अंदर देखो stock फिर आया, ये हमारे पास सपोर्ट बना, stock ने कितना हाई लगाया, 143 का। हम राउंड फिगर में इसको एक सौ चालीस रुपए समझ लेते हैं। stock में फिर गिरा, फिर से देखिए यहाँ पे सपोर्ट लेके उसके बाद हाई लगाया था एक सौ सात रुपए का, और उसके ये कोविड के दौरान की गिरावट हमारे पास ये रही। अब जब हमारा सपोर्ट ब्रेक हो गया तो इन आगे क्या काम करेगा, ये रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो आप देख सकते हैं अगर मैं यहाँ पे मार्क करूं यहाँ इस पिचासी रुपए से लेके और नब्बे रुपए के मध्य, तो यहाँ पे कितने मंथ निकल के आएंगे हमारे पास आ रहे हैं एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, आठ महीने हो चुके हैं stock लगातार इस लेवल का रेजिस्टेंस ले रहा था, और इस महीने की तेईस तारीख हो चुकी है। यहाँ आपको देखिए Chart में नजर आ रहा होगा कि हमारा बैंक ऑफ बड़ौदा का stock इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक करता हुआ नजर आ रहा है और इस जोन के बाहर जाके अब तक इसने क्लोजिंग दी है। अगर मैं बात करूं वॉल्यूम की, तो देखिए stock दो हज़ार तीन या चार में लिस्ट हुआ था, जहां Chart में मुझे नजर आ रहा है लिस्टिंग की डेट इसकी, वहां से लेके अगर आप देखें तो ज्यादा इस Chart के अंदर बिल्कुल भी आपको वॉल्यूम नजर नहीं आ रही है। ठीक है, आप दो हज़ार चार से लेके दो हज़ार अठारह उन्नीस तक देखिए बिल्कुल वॉल्यूम नजर नहीं आ रही, लेकिन जैसे ही कोविड के दौरान stock ने यहाँ पे तीस पैंतीस रुपए के लो लगाए थे, आप यहाँ पे वॉल्यूम देख सकते हैं कि इस बार जो खरीदारी हो रही है उसके अंदर एक शानदार वॉल्यूम के साथ खरीदारी हो रही है, जो हमारे बैंक ऑफ बड़ौदा के लिए एक पॉजिटिव संकेत दे रहा है।
अब हम बात करेंगे मूविंग एवरेज का, ठीक है। हम जो मूविंग एवरेज देख रहे हैं वो वीकली का 200 वीक का हम मूविंग एवरेज देख रहे हैं बैंक ऑफ बड़ौदा के लिए। 2018-19 में देखो 4 से 5 सप्ताह लगातार रेजिस्टेंस लिया यहाँ पे, लेकिन इसको ब्रेक नहीं कर पाया क्योंकि यहाँ पे था हमारा एक रेजिस्टेंस का एरिया। इसके बाद 2019 में आया, ठीक इस 200 वीक के ईएमए का ही रेजिस्टेंस लेके stock नीचे गिरा है। इसके बाद फिर से 21 में आया तो यहाँ पे देखो ये रेजिस्टेंस लेके stock हमारा नीचे गिरा। तीन बार हमारा 200 ईएमए का रेजिस्टेंस ले चुका है, लेकिन इस सप्ताह देखें तो हमारा stock इस 200 वीक के ईएमए के ऊपर जाके क्लोज हो चुका है। तो इस फ्राइडे की जो क्लोजिंग है हमारे पास में, उसको मैं मार्क कर देता हूँ चौरानवे रुपये और पचास पैसे की, जबकि अगर हम 200 ईएमए का भाव देखें तो वो है हमारे पास में बानवे रुपये और पिचासी पैसे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि 200 वीक के ऊपर जाके हमारे बैंक ऑफ बड़ौदा ने क्लोजिंग दी है। अगर मैं यहाँ से टारगेट की बात करूँगा भाई कितना टारगेट आ सकता है बैंक ऑफ बड़ौदा में, तो जो पहला टारगेट निकल के आएगा वो लगभग 140 से 145 रुपए का निकल के आएगा। तो ये एक बार जब ब्रेक हो जाएगा तो फिर इसमें जो 220 के हाई लगाए थे वहां तक के टारगेट आ सकते हैं। देखिए यहाँ पे पीएसयू बैंक के जो Chart है वो सुधरते हुए नजर आ रहे हैं और ये वीडियो सिर्फ एक एजुकेशन के मकसद से है, सिर्फ Chart की एनालिसिस करिए, खरीदारी बिकवाली करने की कोई राय नहीं है। जो भी कुछ आपको करना है अपने वित्तीय सलाहकार की राय लेकर ही करें। और देखिए धीरे, अगर फिर ये कहूँ एक साथ निवेश बिल्कुल नहीं करना कि आप मंडे को market खुले और इस stock को जबरदस्त लेने के लिए भाग जाए, ठीक है। निवेश करिए धीरे धीरे। अगर आपको देखो एक बार क्या सिनेरियो हो सकता है, हो सकता है कि stock यहाँ से 200 वीक के breakout दे के उसके बाद दोबारा रिटेस्ट करने के लिए इस लेवल को आ सकता है। तो अपने जितने भी पूरे पैसे हैं वो एक साथ बैंक ऑफ बड़ौदा में नहीं लगाने। breakout होता है, कुछ खरीदारी कर लीजिए, और अगर stock रिटेस्ट करने के लिए नहीं आता तो कोई ना कोई प्राइस एक्शन बनेगा, कोई Chart पैटर्न बनेगा, उसके breakout फिर एंट्री कर लीजिए। और अगर रिटेस्ट करने के लिए इस 200 वीक के ईएमए या जो हमारा पिचासी नब्बे रुपए का इस लेवल को रिटेस्ट करने के लिए आता है, वहां पे जैसे ही कोई रिवर्सल कैंडल बनती है उसका कंफर्मेशन होता है, आप और stock ऐड कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ बैंक ऑफ बड़ौदा के लेके इसकी Chart की एनालिसिस करिए, आपको जरूर पसंद आई होगी। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।